कि पुलीस का गलेक्टरेट हैं कि भोद्वाले से जब गोलो आप है आपके इस बात के बैस कर रहे हैं तो आपके मैंने का तेख राजयस्तान के पब्लीक नहीं आ सकता है कि यह क्यों नहीं जाएगा पांच आदमी आएंगे तो काम नहीं कराएंगे तो आप पुमिस्वाले को यांसे यह बेरत है तो आप पुमिस्वाले को सस्पेंट कराई है कौन आप मेरे को लोग लिए कि यह अज़िए पांच के लिए अदर किसे बाद ने कह दिया उसके बाद आपने काये कि पांच से उपड़ नहीं जाले तुम्हाद की बात नहीं मानूंगा अब आप करके आप ने आप ने का कि पांच के लिए आधे रहां है अब आप आप करो बात आप मेरे को प्रस्टिंग के तो कि आप इसको श्रस्पेंट कर रहे हैं कि गन लाइसेंस एक प्रक्रिया है परंतु उस प्रक्रिया में भी क्योंकि एक देश सेवा का मैटर था उन्होंने एक बहुत बड़ा काम किया था तो मेरा मानना है कि जब सिपाईयों को गैलेंटरी प्रमोशन मिल गया और जिन लोगों को अगर उनका धनलाइसंस का भी नहीं दो समाज चाहएँ तो सब को अगया ते किसा ने सब को गाए किसा दरॉघा यज गलत है और रिजन यह है कि मेसेज जाना चाहिए कि कलेक्टरेट में माने मुख्यमंत्री जी की मर्जी के अनुसार सब आदमी निर्भीक तोर पे खुले तोर पे आएं यह नहीं कि जब बीजेपी की MP आये तो तो पीछे से पूरा दरवाजा खोल दो आप और कॉंग्रेस के मेले के साथ सब आते हैं तब दरवाजे को चैनल गेट को बंद कर दो यह जो रवया है यह प्रशासन का दुखत था और एक एसाई की गलती थी देखिए MLA साथ घीम सुदर सिंग सिंग जी रावज साथ 15-20 कारिकरताओं के साथ में कोई माननी कलेक्टर महोदे को ग्यापन देने आये थे गेट पे हमारे जापता तैनाथ था जैसा MLA साथ कहना है कि साथ मुझे यह जानते हुए कि मैं MLA हूं उन्होंने मुझे रोका जबकि जो अधिकारी लगा हुआ था मोके पे उनको और MLA साथ के समक्ष करवाया तो यह उन्होंने कहा था है मैंने MLA साथ से निवेदन किया था कि पांच लोग MLA साथ फोदर पांच लोग ज्यापन के लिए उपर आ जाए यह बात थी प्राइमरी उन्होंने इस चीज को लेके कलेक्ट साथ को कहा था है साथ मेरे साथ बत्तमी जी की अगर ऐसा कोई फैक्ट आता है तो उसकी जांच होने तक कि जो एसाई अधिकारी लगे हुए थे उनको श्रीमान एसपी साब ने लंबे थे